हेलो everyone, आपका एक बार फिर से welcome करते हैं आपके अपने YouTube channel vegetables gardening Ajay पे। आज हम लोग बात करेंगे कंप्लीट hibiscus plant का केयर के बारे में। तो उस केयर पे हम लोग क्या-क्या देखेंगे कि हम लोग सबसे पहला देखेंगे कि hibiscus plant का हम लोग केयर कैसे करेंगे, दूसरा हमें कौन-कौन सा FERTILISER किस-किस टाइम पे ऐड करना है, तीसरा लिक्विड FERTILISER हम लोग इस पे कैसे और कब डालेंगे, चौथा यदि इसमें किसी प्रकार के मेलीबग का अटैक हो गया हो तो उस अटैक से हम लोग कैसे छुटकारा पाएंगे, पांचवा आपके जो कुछ इस टाइप के यदि आपको लीफ देखने को मिलता हो अपने प्लांट में तो इसका हम लोग ट्रीटमेंट कैसे करेंगे। ये सारा चीज़ कंप्लीट जो है इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ को आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगा और दिखाऊंगा कि आपने जो hibiscus plant का अपने घर पे लगाए हुए हैं उसका केयर कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको मैं दिखा देता हूँ, मैंने और भी हिबिस्कस का प्लांट लगाया है लेकिन इस पे जो है मैं इसी पे वीडियो बना रहा हूँ। बाकी आप इधर से दूर से देख सकते हैं तो उधर भी जो है flowering अभी हो, हो रहा है। तो इस वाले प्लांट पे मैं आपको करके बताऊंगा ये सारा स्टेप। तो आप भी अपने घर में hibiscus plant में इस स्टेप को फॉलो करके ज़्यादा से ज़्यादा flowering और किसी प्रकार के डिजीज़ से जो है इंसेक्ट के अटैक से hibiscus plant में आप छुटकारा पा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, मैं इसको लगाया हुआ हूँ एक पॉट पे। उस पॉट का साइज है 10 इंच और इसमें जो है आज 2 फ्लावर आया हुआ है। बाकी आने वाले टाइम में कितना फ्लावर मिलेगा वो मैं आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं यहाँ से जो है फ्लावर आने वाला है कुछ इस तरीके से। जब हम लोग इधर आ जाएंगे तो जो है यहाँ से फ्लावर आने वाला है, इधर भी जो है फ्लावर आने वाला है। कल ये फ्लावर आया हुआ था। बाकी इधर से देख सकते हैं इधर भी जो है बड्स बनना स्टार्ट हो गया, कली बनना स्टार्ट हो गया, इसमें भी कली बनना स्टार्ट हो चुका है। यानी कि आने वाले टाइम में मुझे बहुत ज़्यादा जो है इससे flowering मिलने वाला है। तो ये कैसे पॉसिबल हुआ, एक एक स्टेप को मैं आपको सबसे पहले अच्छे से समझाता हूँ। तो डायरेक्ट आपको मैं लेकर के चलता हूँ सबसे पहले अपने पॉट में। सबसे पहले चीज़ हम लोग यहाँ पे करते हैं कि यदि आप अपने किसी घर पे, अपने टेरेस गार्डन पे grow bag या फिर किसी पॉट में लगाए हुए हैं तो उसका जो है सॉइल आप क्या करें, हर 10 से 15 दिन में 1 से 1.5 इंच तक की खुदाई करें। कुछ इस तरीके से जो है आप जो है 1 से 1.5 इंच तक जो है इसका खुदाई करेंगे। ज़्यादा आपको नहीं खुदाई करना है ताकि इसके जड़े को नुकसान पहुंचे। आप बस 1 से 1.5 इंच तक इसकी खुदाई करेंगे। तो कुछ इस तरीके से खुदाई करने के बाद आगे स्टेप क्या करना है आपको मैं अभी बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कि किस टाइप का जो हमें FERTILISER अपने hibiscus plant में डालना चाहिए। इसके लिए सबसे पहला स्टेप मैं आपको दिखा रहा हूं। तो सबसे पहले किसी प्रकार के FERTILISER को डालने से पहले जो है आप उस पॉट का जो सॉयल है उसका 1 से 1.5 इंच तक जो है उसकी खुदाई कर लेंगे। तो कुछ इस तरीके से खुदाई करने के बाद ऊपर वाला जो सॉयल है इसको आप सिंपली निकाल लेंगे।
थोड़ा और भी सॉइल मुझे निकालना है क्योंकि ये एक से डेढ़ इंच अभी नहीं हुआ है। तो वीडियो को लास्ट तक कंप्लीट देखिएगा, एक भी स्टेप यदि आप मिस करेंगे तो हो सकता है कि आपके hibiscus plant के बारे में आप कंप्लीट हमसे केयर नहीं ले सके। तो कुछ इस तरीके के खुदाई करने के बाद जो है आप सिंपली सबसे पहले इसमें जो है vermicompost ऐड करेंगे। तो vermicompost जो है मैं यहाँ पे डाल के दिखाता हूँ। कुछ इस टाइप का जो vermicompost जो है आप अपने पॉट पे डालेंगे। और ये जो स्टेप है आपको हर एक से डेढ़ मंथ में करना है, जो मैं अभी कर रहा हूँ। हर एक से डेढ़ महीने के बाद जो है आप अपने पॉट की एक से डेढ़ इंच तक खुदाई करेंगे। खुदाई करने के बाद vermicompost डालेंगे। vermicompost डालने के बाद आप इसमें क्या डालेंगे वो भी मैं आपको कंप्लीट बताता हूँ। जैसे कि अभी मैंने इसमें vermicompost डाल दिया अपने पॉट पे। डालने के बाद जो है आप जो है इसमें यदि अभी मॉर्निंग में ये काम किए हैं तो इवनिंग में क्या करेंगे आप जो है अपना लिक्विड FERTILISER का यूज करेंगे। कुछ इस तरीके का लिक्विड FERTILISER का यूज करेंगे और इस लिक्विड FERTILISER का जो है आप यूज करेंगे हर मंथ, मतलब मंथ में दो बार, हर पंद्रह दिन में एक बार। और जो सॉइल चेंज है, ये जो सॉइल चेंज है ये जो है आपको हर एक मंथ में करना है, लेकिन जो लिक्विड FERTILISER है उसको हर पंद्रह पंद्रह दिन में करना है। अब बात आता है कि इसमें हम लोग वाटरिंग कब करना है, कितने टाइम में हमें वाटरिंग करना है और किस तरीके से वाटरिंग करना है, इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। यदि आप इसको गर्मी के सीज़न पे अच्छे से ज़्यादा flowering पाना चाहते हैं तो आप इसमें जो वाटरिंग सुबह शाम दो बार करेंगे और ठंडी के सीज़न में सिर्फ एक ही बार वाटरिंग करना है, वो भी इवनिंग में। लेकिन गर्मी के सीज़न में जो है आप इसमें दो बार वाटरिंग करेंगे, एक बार जो है मॉर्निंग में और एक बार इवनिंग में। लेकिन ठंडी के टाइम जो है इसमें सिर्फ एक ही टाइम शाम को सिर्फ इसमें वाटरिंग करना है। ये पहला चीज़ मैंने आपको बताया कि किस तरीके से FERTILISER ऐड करना है। तो पहला vermicompost और साथ ही साथ लिक्विड FERTILISER। लिक्विड FERTILISER का आप जो है पंद्रह पंद्रह दिन में यूज करेंगे, लेकिन जो vermicompost और जो सॉइल चेंज का प्रोसेस है ये मंथ में आप एक बार ज़रूर कंप्लीट करेंगे। अब इसमें बात कर लेते हैं दूसरा चीज़ जो कि कॉमन है कि इसमें जो है सबसे बड़ा होता है मेलीबग का अटैक, उसका हम लोग कैसे ट्रीटमेंट करेंगे ये हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले आपको मैं अपना प्लांट दिखाता हूँ। इसमें आपको कहीं भी मेलीबैग का निशान तक नहीं मिलेगा, ठीक है, बिल्कुल हरे भरे मिलेंगे, कहीं पे आपको मेलीबैग का अटैक नहीं मिलेगा। आप देखेंगे पूरा कंपेरिजन पूरे प्लांट में कहीं भी आपको मेलीबैग का अटैक दूर दूर तक देखने को नहीं मिलेगा। तो ये कैसे पॉसिबल हुआ कि हमारे प्लांट में मेलीबैग का अटैक नहीं हुआ हो? तो इसके लिए मैं हर पंद्रह से हर पंद्रह से बीस दिन पे जो है अपने प्लांट में जो है neem oil का स्प्रे करता हूँ। बहुत बार ऐसे गार्डनर होते हैं जो कि प्लांट लगा करके भूल जाते हैं, जब उसमें मेलीबैग का अटैक हो जाता है तब यूट्यूब में सर्च करते हैं कि मेलीबैग का अटैक से कैसे छुटकारा पाए। तो इस तरीके से नहीं होगा, यदि आप प्रॉपर केयर नहीं करेंगे अपने प्लांट का तो वो भी प्रॉपर जो है flowering नहीं करेगा। तो यदि सबसे पहले आप जिसी किस भी किसी भी प्रकार के प्लांट को लगा रहे हैं तो उसका केयर अच्छे से कीजिए। जैसे कि मैं हर 15 से 20 दिन में neem oil का स्प्रे करता हूँ, चाहे हमारे प्लांट में जो है मेलीबैग का अटैक हुआ हो या फिर नहीं हुआ हो। तो यदि neem oil का आप प्रॉपर इस्तेमाल करेंगे तो आपके प्लांट में जो है किसी प्रकार के इंसेक्ट्स का अटैक नहीं होगा। इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि डिजीज होने से पहले आप उसका अच्छे से ख्याल कीजिए। हर 15 से 20 दिन में neem oil का स्प्रे करेंगे। देख सकते हैं इधर भी जो है किसी प्रकार के मेलीबैग का अटैक नहीं हुआ है। आप पूरा देखेंगे कहीं भी नहीं हुआ है, बिल्कुल हमारे जो प्लांट है वो बिल्कुल हरे भरे आपको नजर आएंगे। तो किसी प्रकार के डिजीज़ से मुक्ति पाने के लिए, यानी कि मेलीबग जो इसका मेन कारण होता है, उससे निजात पाने के लिए आप जो है neem oil का स्प्रे करेंगे हर 10 से 15 दिन में। neem oil का जो देख सकते हैं, neem oil का स्प्रे कैसे करते हैं अगर आपको नहीं पता है तो मैं आई बटन में मैं लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आप देख लीजिएगा, समझ जाइएगा किस किस तरीके से neem oil का स्प्रे का यूज करते हैं। तो कुछ इस तरीके का neem oil होता है जिसको कि हम लोग नॉन डिटर्जेंट लगा करके इसका हम लोग यूज करते हैं, स्प्रे करते हैं। तो हर 15 से 20 दिन में कैसे करते हैं मैंने करके आपको दिखाया है, अपने चैनल पे वीडियो भी अपलोड किया हो, तो बिल्कुल आप वहाँ से देख सकते हैं। तो इस तरीके से जो है आप अपने hibiscus plant का केयर कर सकते हैं। सॉइल को हर पंद्रह एक मंथ में चेंज करके, fertiliser liquid fertiliser 15 से 20 दिन में डाल करके, और जो है किसी प्रकार के इंसेक्ट का अटैक ना हो इसके लिए जो आप हर 15 से 20 दिन में अपने प्लांट में जो है neem oil का स्प्रे करेंगे तो आपको इससे प्लांट में बहुत ही बेहतर रिजल्ट देखने को मिलेगा। I hope अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा। अगर इस टाइप का वीडियो पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching this video.